हेलो एवरीवन तो देखिए हम लोग कर रहे हैं यूनिट बन सिक्षा मनोविज्यान तो आप लोगों ने वीडियो जो है वो देखा होगा अच्छे से और समझ में भी आया होगा तो चलिए उसके बाद हम देखते हैं मनोविज्यान का विकास संपरदाया स्कूल किस तरीके से मनोविज्यान का विकास हुआ और यहां पर बहुत सारे साइकलोजिस्ट जिन्होंने अपने अलग-अलग स्कूल खोले ठीक है तो जहां पर अपनी अपनी वो विधियों का प्रियोग किया तो सबसे पहले जो है मनो विज्ञान की जो प्रियोग साला खोली थी हमने बात की थी कि जो विलियम बुंट है इन्होंने 1879 में लिबजिंग वर्ग में जर्मनी में जो है वो प्रिथम प्रियोग साला खोली थी तो उसे समय जो है सरंचनावाद संप्रदाय का उदय हुआ ठीक है तो मनो विज्ञान का विज्ञानिक काल 1889 में से सुरू हो गया और इसी वर्ष विलियम बुंट ने अपनी पहली मनो विज्ञानिक प्रियोग साला इस्थापित की और सरंचनावाद संप्रदाय का उदय स्कूल है सबसे पहला जो संप्रदाय है वह है सरंचनावाद तो इसके जो समर्थक हैं विलियम बुंट है और इनके शिश्य जो रहे टिचनर विलियम बुंट के जो शिश्य हैं टिचनर इन्होंने अमेरिका के कॉर्णेल विसविध्याले में 1892 में सरंचनावाद स्कूल जो है वह है प्रारंब किया तो सरंचनावाद जो है मनो विज्ञान में विश्विध्याला में पनपने वाला जो है वो प्रथम जो है संप्रदाय माना जाता है ठीक है तो दर्शन सास्त्र से जो है मनो विज्ञान को अलग करने का स्रे जो है वो इसी संप्रदाय को माना जात सरंचनावाद को तो आपको याद आया होगा जब मैंने आपको बताया था कि पहली जो प्रयोक्षाला जो है इस धापित की उसके बाद से मनो-विज्ञान धरसन शास्र से अलग हो गया तो इसी वज़े से स्रंचनावाद संप्रदाय को ही माना जाता है कि दरसन सासर से मनोविज्ञान को अलग करने का सुरे किसको जाता है सरंचनावाद को सरंचनावाद की अनुसार जो है मनोविज्ञान की जो विसेवस्तू है वह है चेतन अनुभूती थी क्या थी चेतन अनुभूती चेतन पर जो है वो सरवादिक बल दिया गया चेतना से तात पर उ तो उसे हम जो है वो चेतन मन कहेंगे तो हमारा माइनड जिस समय जो है पूरी तरे से अक्टिव होता है तो उसको ही हम क्या कहेंगे चेतनमन कहेंगे तो टिचनर इन्होंने चेतना के तीन तत्व बताए समवेदन, भाव या अनुराग, प्रतिमा या प्रतिविम जब हम अपनी active position में होते हैं तो वहां हमारा समवेदन ये तत्व काम कर रहा होता है हमारा क्या भाव है, वह काम कर रहा होता है और वह प्रतिमा जिसको हमने देखा बुंट के समय मनो विज्यानिक जो है वो अंतर निरिक्षन विधी द्वारा मन की सरंचना का जो है विशलेशन कर रहे थे तो इसी लिए जो है इन्हें सरंचनावादी जो है कहा गया ठीक है और इसी स्कूल का नाम जो है वो सरंचनावाद संप्रदाय या सरंचनावाद स्कूल कहा गया क्योंकि इन्होंने मन की जो सरंचना है जो स्ट्रक्चर है उसका विशलेशन किया अंतर निरिक्षन विधी को जो है आगे जो मनोविज्ञानिक जुन्होंने इनकी अलोचना की उन्होंने इसे कम विज्ञानिक पाया कि ये विज्ञानिक नहीं है ये मनोविज्ञानों को जो भी मनोविज्ञानिक थे उनको संतुष्ट नहीं कर सका क्योंकि अंतर निरिक्ष शब्द का प्रियोग केवल टिचनर ने किया बुंट ने नहीं किया याद रखें कि सरंचनावाद शब्द का प्रियोग जो है वो केवल टिचनर ने किया बुंट ने जो है इसे शब्द का प्रियोग नहीं किया बुंट ने अपने विचारों को वॉलिंटेरिजम कहा ठीक है याद रखिएगा कि सरंचनावाद सब्द का प्रियोग जो है वो किवल टिचनर ने किया और बुंट ने अपने विचारों को क्या नाम दिया वॉलेंटेरिज्म नाम दिया फिर देखिए सरंचनावाद के बाद जो है जो स्कूल का नाम आता है जो संपरदाय है वह है प्रकार्यवाद या कार्यवाद जो की सरंचनावाद जो स्कूल है उसकी अलोचना करता है तो इसकी स्थापना जो है वो विलियम जैम्स ने 1890 इसवी में की थी किसकी प्रकार्यवाद की प्रकार्यवाद जो संपरदाय है तो इसका जो स्थापना है इसका जो प्रारम है वो विलियम जैम्स ने अमेरिका का जो हार्वर्ड युनिवर्स्टी है उसमें किया था ठीक है तो इनके अनुसार जो है प्रकार्यवाद के अनुसार जो मनोविग् के कारे जो है उनका ध्यन करना है ठीक है तो यहां पर ये संप्रदाई के जो लोग है वो दो तरह के जो है कोशन जो है उनका आंसर ढूनने की कोशिश करते हैं कि व्यक्ति जो है वो क्या करता है और व्यक्ति क्यों कोई जो है व्यभार करता है ये जो है इन प्रशनों का आंस किया विलियम जेम्स का मानना था कि मनो विज्ञान का संबंध जो है किससे है चेतना क्यों और कैसे काम करती है इससे है ये लोग जो है दो तरीके के कुश्चन जो है उनका आंसर ढूनने कोशिच करते हैं कि व्यक्ति जो है वो क्या करता है और व्यक्ति क्यों जो है कोई ती जिसमें उन्होंने समवेधना, प्रतिमा और अनुराग उसका अध्यन करना बताया तो ये लोग उस बात को नकारते हैं ये कहते हैं कि चेतना के तत्व कौन कौन से हैं ये इस बात की जो है जो व्याख्या नहीं करनी चाहिए बल कि ये देखना चाहिए कि व्यक्ति जो है क्यों कोई जो व्यवार कर रहा है तो जैम्स ने चेतना की कार्यात्मक उप्यूगता पर जो है अधिक बल डाला कि कैसे जो है वो चेतन कार्य करता है चेतन मन किस तरीके से जो है व्यवार करता है इसके जो अन्ने संस्थापक हैं ड्यूवी हैं और एंजिल विलियम जैम्स के अनुसार मानव की सनरचना पर ध्यान देने के स्थान पर यह अध्यन करना चाहिए कि मन क्या करता है और मन व्यवहार लोगों को अपने वाता वरण से निपटने के लिए किस प्रकार कार्य करता है तो जब हमने इनकी परिभासाएं पढ़ी थी तब भी हमें इस चीज की जो है वो नौलिज हो गई थी कि जो प्रकार्यवाद संपरदाय है वो कैसी बात करते हैं वो ये नहीं कहते हैं कि चेतन के तत्व जो है वो क्या-क्या है, वो ये बात करते हैं कि ये कार्य कैसे करते हैं, विलियम जैम्स ने 1899 में Talk to Teachers पुस्तक लिखी जो की जैम्स की प्रिथम पुस्तक थी, ठीके, तो ये बात जो है वो आप याद रखें, तो इसी लिए इस संपर रखा गया, तीसरे जो सम्परदाए है, गेस्टाल्टमनोविज्ञान या सम्पूर का अध्यन करता है उसके बाद में उसके वो छोटे-छोटे जो पार्ट है, उसका ध्यर्म करता है, मान लीजिए एक जो पेड़ है, एक जो पेड़ है, ठीक है, तो कहीं भी हम जब जाते हैं, तो सबसे पहले हमें वो पेड़ दिखाई देता है, हमारी नजर केवल पेड़ पर जाती है, ना कि उस पर लगे हुए फल, फूल, पत्ती इन पर जाती है। हम सबसे पहले एक जलक में वो पूरा पेड़ देखते हैं। फिर बाद में हम उसके छोटे छोटे जो भाग हैं उन पर जाते हैं। यानि होल टू पार्ट की बात जो है ये गैस्टाल्ट मनोविज्ञान के अंतरगत ये जो मनोविज्ञानिक हैं करते हैं। तो गैस्टाल्ट स्कूल की स्थापना मैक्स वर्दीमर द्वारा 1912 इसवी में की गई थी। ठीक है और यहां पर जो संस्थापक हैं गैस्टाल्ट मनोविज्ञान के वो हैं वर्दीमर यहां जो प्रियोग करने वाले कोहलर रहे और इनका साथ देने वाले रहे कोफका। तो जो जर्मन संप्रदाय के यह तीनो नाम जो है वो आप याद रखें कोहलर, कोफका और वर्दीमर गैस्टाल्ट जो है एक जर्मन सब्द है जिसका आर्थ क्या है संपून, पून, आकर्ती, आकार या समाकर्ती ठीक है तो यह संपून से अंसकी और जाने की बात करते हैं मनो विज्ञान मानसिक क्रियाओं के संगठन का विज्ञान है, गैस्टाल्ट वाद में इस विचार पर बल दिया जाता है कि चीजें पून तहें एकिकरत रूप से अनुवव की जाती है, पूरी तरीके से इंटीग्रेटिड रूप में जो है इनको हम फील कर सकते हैं, ठी और सदेव अपने अव्यवों के योग से अधिक होता है, जैसा कि मैंने पेड का एक्जामपल आपको दिया, कि सबसे ज़्यादा इंपोर्टेंट होता है वो संपून्टा, ठीक है, किसी भी चीज़ के बारे में हम जब एनलाइस करते हैं, तो सबसे पहले हम उसका जो पू और कहलर ने अधिगम के शेतर में कार्य किया, तो कहलर की जो सिद्दान्त है, जिसमें हम देखते हैं कि कहलर ने वन मानुस पर अध्यन किया था, ठीक है, और जो वर्दिमर हैं, वह है प्रतिक्ष्रन के शेतर में कार्य करते हैं, तो इस संपरदाई की जो लोग हैं, वो य यह नहीं कहते हैं कि आप जो है कोई भी प्रीयास करो या गलती करो और फिर इनसान सीखता है यह बोलते हैं कि व्यक्ति जो है सीखने की जो प्रासेस है वो क्या है एकदम उसके दिमाग में जो बत्ति जलती है वह है यानि कि सूज के द्वारा वक्ती कोई भी चीज सीख सकता है कौफका ने इस्मृति के शेतर में काम किया तो इस्मृति के शेतर में किसने काम किया कौफका ने काम किया ये कहते हैं कि जो इस्मृति है इसमें जैसे जैसे टाइम बीटता जाता है वैसे वैसे जो है इसमें चेंजमेंट जो है वो आते जाते हैं ठीक है ये कहते है कि स्मृती जो है वो एक गत्यात्मक प्रक्रिया है फिर देखें नेक्स्ट जो स्कूल है वह है व्यवहारवाद तो यहां संस्थापक कौन है जेबी वाट्सन है वाट्सन के अनुसार मनोवि उसकी अलोचना करके विवहारवाद स्कूल जो है वो आता है जिसमें ये कहते हैं कि जो विशेवस्तु है किसकी मनोविज्ञान की वो चेतना नहीं है बलकि केवल और केवल विवहार हो सकता है तो वाट्सन के विवहारवाद ने उद्दीपक अनुक्रिया को जन्म दिया या इन्हों ने मनोविज्ञान की चार विधियां बताई कौन कौन सी वाट्सन ने एक तो प्रेक्षण बताई अनुबंदन बताई परिक्षण बताई और साब्दिक रिपोर्ट ठीक है वरवल रिपोर्ट तो देखिए प्रेक्षण जो है वो क्या होता है प्रेक्षण यानि की निरिक्षन करना तो इन्होंने जो चार विधियां बताई जिसमें पहली जो है वो निरिक्षन विधी है यानि की जिसमें जो बच्चा होता है या कोई भी व्यक्ति होता है वो मानसिक और शाररिक रूप से जो है क्रियाशिल रहता है ठीक है क्योंकि जब चात्रे किसी प्रिक्षन विधी और उसके अधार पर ही वो नवीन जो तथे होते हैं उन पर पहुंसता है दूसरा है अनुबंधन अनुबंधन यानि की कंडीशनिंग जो की हम आगे चलके सिद्धानतों में पढ़ेंगे पैवलोव की ठियोरी में पढ़ेंगे कि किस तरीके से इस विधी का प्रियोग करके एक ऐसी कंडीशन जो है वो पैदा की जाए कि जो चीज जो है natural हो रही थी वो अब condition के द्वारा हो रही है ठीक है तो इन्हों ने जो है Watson ने चार विधियां प्रयोग में लाई एक तो देखकर निरिक्षन करके जो है इस विधी का प्रयोग जिसके आधार पर व्यक्ति जो है वो तथ्य पर पहुंसता है दूसरा महतवपून जो है वो प्रिक्षन या निरिक्षन विधी है तो मनो विध्यान की विसेवस्तु के रूप में Watson ने निरिक्षन योग के विभार पर जो है वो ज़्यादा बल दिया है और प्रयोग आत्मक विधी को जो है महतवपून माना है इसका समर्थन कौन-कौन करते है थौंडाइक कर रहे हैं पैवलोव कर रहे हैं इसकी नर कर रहे हैं गुथरी कर रहे हैं हल टॉलमेंट बॉंड रहा इन सबकी जो थियोरी है उसमें हम देखेंगे इन चारो जो विधियां है इनका प्रियोग ठीक है प्रेक्षन का प्रियोग यानि किसी चीज को देख कर औ उद्धीपक के साथ और उसे जबरन उसकारे को करने के लिए प्रोसाहित करना ठीक है परिक्षन करना और साब्दिक रिपोर्ट तो ये चारो चीजें जो है जिसका समर्थन कौन करते हैं थोंडाइक करते हैं पैवलोब करते हैं इसके इनर करते हैं गुथरी, हल, टॉलमेन और बॉंडुरा करते हैं नेक्ट जो स्कूल है मनो विशलेशन वाद स्कूल अब देखिए यहाँ पर समपरदाय मैंसे आप लोगों से कैसे कुस्चन एक्जाम में आता है एक्जाम में कुश्चन जो है वो ऐसा आएगा कि मनो विशलेशन स्कूल की स्थापना किसने की व्यवहारवाद जो है स्कूल इसकी स्थापना किसने की या प्रकारेवाद की स्थापना जो है वह है किसने की यह पूछा जाएगा, यह पूछा जा सकता है कि मनोविज्ञान की चार विधिया, प्रेक्षण, अनुबंध, परीक्षण, साब्धिक रुपोर्ट किसने बतलाई यह पूछा जा सकता है ठीक है और इसके अलावा यह भी पूछा जा सकता है कि जो टिचनर हैं उनकी अंसार येतना के कितने तत्व हैं ठीक है तो हमने देखा तीन तत्व समवेदन भाव प्रतीमा ठीक है ये तीनों है इस तरीके से कुश्चन जो है यहां पूछा जाएगा मनो विशलेशन वाद स्कूल ऑफ साइको एनलेस इसकी स्थापना जो है वह सिग्मन फ्राइड ने की थी और इन्हों ने अचेतन मन पर सरवादिक बल दिया कौन सा मन जो मैंने आपको बताया था सुअपन वाली बात थीक है तो उस पर जो है इन्होंने सबसे ज़्यादा बल यानि व्यक्ति जो है जो भी हम देख रहे हैं कि वो एबनॉर्मल विवार कर रहा है उसका कारण क्या है अचेतन मन है यानि कुछ ना कुछ जो है उसके माइंड में पहले की चीज जो है वो रह रही रह गई है जिसको वो उस चेतन वस्था में नहीं कर पाया और वो जो की उसके अचेतन मन में चले गई और अब वो असमाने विवारों के कारण जो है वो सामने आ रही है ठीक है तो इसी अचेतन मन का जो है सबसे ज़्यादा जो बात करते हैं वो सिगमन फ्राइड करते हैं तो फ्राइड ने जो है अचेतन मन के अध्यन की जो है वो तीन विदिय यानि कि किसी के सौपन के बारे में जानना समोहन यानि कि उसको समोहित करके और फिर ये जानना कि जो भी वो एबनॉर्मल विहेव कर रहा है उसका क्या कारण है ठीक है मुक्त सहाचर्य विधी यहां पर व्यक्ति जो है उसको कहा जाता है कि वो लेट जाए और लेट कर जो है जो भी बाते हैं वह सामने आ सकें तो ये तीन विदियों का प्रयोग जो है वो कौन करते हैं फ्राइड करते हैं तो फ्राइड ने लेंगिक मूल प्रवती पर जो है वो अत्यदिक बल दिया है ठीक है ये important line है जो कि कई बार exam में पूछी गई है और जिसको बाद में जो है वो नकारते हैं नेक्स्ट देखिए मानवतावादी मनो विज्ञान तो ये जो स्कूल है इसके समर्थक है अब्राहेम मैसलो और कार्ल रोजर्स तो मानवतावादी सिद्दान्त की व्याख्या जो है वो अन्य सिद्दान्तों से बिलकुल जो है वो अलग है इससे सिद्दान्त में जो है ये माना जाता है कि व्यक्ति जो है मूल रोप से यदि अच्छा है आदर्निय है तो उसके साथ जो उसका जो परिवेस है उसका जो वातवरणी दसाएं है यदि अनकूल है तो वो जो है सकारात्मक विकास करेगा ठीक है नहीं तो नकारात्मक विकास करेगा यदि जो परिवेस है दसाएं जो है उसके अनकूल नहीं है और मूल रूप से जो है वो व्यक्ति जो है वो अच्छा नहीं है तो इसके इससे दांद के जो प्रतिपादक जो है वो अब्राहिम मैसलो जो है इनको जो है मुख्य रूप से माना जाता है काल रोजर्स जो है इन्हें भी मानवतावादी मनोविज्ञान माना जाता है ठीक है मनोविज्ञान एक माना जाता है तो म मानवतावादी मनो विज्ञान ने विक्ति की स्वतंत्र जो इच्छाएं हैं आत्म व्रद्धी जो है आत्म सिद्धी जो है इस पर बल दिया है कि किस तरीके से उसको जो है पॉजिटिव जो है जो नेचर मिलता है यदि वो है इंसान पॉजिटिव है तो वो आपको जो भी जो भी विवार करके देगा कैसा देगा वो पॉजिटिव ही देगा ठीक है मानव का विवार जो है वो विक्ति की स्वतंतर इच्छाओं से नियंत्रित होता है ना कि अचेतन मन से होता है यदि उसकी जो भी इच्छाएं है यदि वो उस पर कंट्रोल पा लेता है जो उसकी स्वतंतर इच्छाएं है तो उसी तरीके से वो विवार करेगा ठीक है आचेतन मन का यहाँ पर कोई रॉल नहीं है मनो विग्यान सब प्रकार की ज्यानात्मक्रियाओं जैसे की इस्मरान करना कल्पना करना समवेदना यह सबी क्या है यह ज्यानात्मक्रियाओं है जो की ज्यान से जुड़ी हुई है ठीक है स्मरान यानि की याद करना कल्पना करना यानि सोचना समवेदना यह सबी ज्यानात्मक्रियाओं है और समवेग आत्मक्रियाओं जिसमें रोना हसना क्रोध ये सभी समवेग हैं गतिक क्रियाओ जिसमें बोलना चलना फिरना आदी इन सबका अध्यन है तो ये क्या है ये एक निचोड है कि मनोविग्यान आखिर है क्या तो मनो विज्यान जो है वो ग्यान अत्मक क्रियाएं जो भी हम सोच रहे हैं कलपना करना हैं समविदना कर रहे हैं इसका अध्यन करना है इसके अलावा जो हमारी समविदना क्रियाएं हैं रोना हसना क्रोथ करना इसका भी अध्यन करना है और गतिक क्रियाएं यानि की जो एक जगे से दूसरी जगे या एक जो बात है वह है दूसरी जगे ठीके ये सभी क्या है गतिक रियाएं है बोलना चलना फिरना इन सबका अध्यन क्या है मनो विज्ञान है तो इस तरीके से हमने मनो विज्ञान के संपरदाय की बात की जिसमें सरंचना बाद जो संपरदाय है सब से पहला है विलियम पुंट और टिचनर्क ने जो है उसके प्रवर्तक माने जाते हैं पर कार्यवाद की हमने बात की जिसे हम कार्यवाद भी बोलते हैं जो की करने पर विश्वास करते हैं विलियम जैम्स जै और जॉन ड्यूवी जो है उसके समर्थक हैं व्यवहार वाद जो जो समर्थक हैं वो कौन है, सिगमन स्राइड है, जो कि अचेतनमन जो है, उसको बहुत ज़ादा इंपॉर्टेंस देते हैं तो इस तरीके से, मनोविज्यान के संपरदायः जो हैं, वो हमने पढ़े अगला देखे, मनोविज्यान की साखाएं तो मनोविज्ञान की साखाएं जो है देखिए दो साखाओं में बाटा गया है एक तो सुद्ध मनोविज्ञान जயसे हम सिदान्तिक मनोविज्ञान कहते हैं जो की एक थियोरी यानि की उस पर बेज़ड है दूसरा है अनो प्रियोक्त मनो विज्ञान जो की applied psychology यानि की जो apply करके देखते हैं ठीक है तो इनका जो ये जो है ये केवल ग्यान ग्रहन करना इनका सिद्दान्त जो है इस पर आधारित होता है कि केवल ग्यान ग्रहन करना है जबकि applied psychology जो है वो प्रियोग करके देखेगी सिद्धान्तिक मनोविज्ञान के सिद्धान्तों का बिविन शेत्रों में प्रियोग करना तो यहाँ पर जो सिद्धान्तिक मनोविज्ञान है उसमें सामाने मनोविज्ञान आ जाएगा असमाने मनोविग्यान आ जाएगा, सामाजिक मनोविग्यान आ जाएगा, प्रायोगिक मनोविग्यान आ जाएगा, देहिक मनोविग्यान आ जाएगा, परा मनोविग्यान और बाल मनोविग्यान जो की थ्योरी बेस्ट है और दूसरी तरफ देखिए यहाँ पर applied जो psychology है उसमें नेदान एक मनोविज्यान आ जाएगा जिसमें नेदान किया जाएगा ओध्योगिक मनोविज्यान आएगा कानूनी मनोविज्यान खेल मनोविज्यान भोकता मनोविज्यान और सिक्षा मनोविज्यान तो हमारा जो विशे है वह है सिक्षा मनोविज्ञान तो ये किसके अंतरगत आएगा ये आएगा अनुपयोगत मनोविज्ञान यानि एप्लाइड साइकलोजी के अंतरगत आएगा ठीक है यहाँ पर जो सिद्दान तो होंगे उनका विविन शेत्रों में प्रियोग होगा त पहली मनो विज्यान प्रयोक साला स्थापित की गई भारत में। उसके बाद 1916 में कलकत्ता विस्वेध्याले में पहली मनो विज्यान विभाग की स्थापना की गई। 1938 में अनुप्योक्त मनो विज्ञान का विभाग जो है वो प्रारंब किया गया 1924 में भारतिय मनो विज्ञानिक एसोशियेशन की स्थापना हुई 1924 में इलहाबाद में मनो विज्ञान शाला की स्थापना हुई और फिर 1955 में बैंगलोर में National Institute of Mental Health and Neuroscience की स्थापना हुई तो यहाँ पर भारत में 1955 इसवी में बैंगलोर में किसकी स्थापना हुई National Institute of Mental Health and Neuroscience की ठीक है तो अब इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे Applied Psychology अनुप्यूक्त मनो विज्ञान जो है मनो विज्ञान की एक साखा जिसमें सिक्षा मनो विज्ञान को हम पढ़ेंगे जो की हमारा विशय है तो हमने अब तक जो है वो क्यों पढ़ा क्योंकि वहां से भी प्रश्ण जो है वो एक्जाम में पूछे जाते हैं सिक्षा के बारे में पूछा जाता है, मनो विज्ञान के बारे में पूछा जाता है, ठीके मनो विज्ञान जो है उसका विकास कैसे हुआ ये भी पूछा जाता है, तो अगला जो हमारा टॉपिक रहेगा इसी में सिक्षा मनो विज्ञान, तब तक जो भी पढ़ाया है इसको आप रिवाइस करिए थेंक यू